नमस्कार, मैं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं UP live 100 news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से। जनपद bahraich की रिसिया थाना के 8 सिपाही निलंबित हुए। घर में हुई थी शराब पार्टी, इस दौरान आपसी में भिड़े 8 सिपाहियों को एसपी ने किया निलंबित। मामले की जांच शुरू हुई। घटना 21 सितंबर के रात्रि का है। थाना रिसिया पर तैनात आरक्षी महीप शुक्ला के आवास पर आयोजित पार्टी में शराब पीकर हंगामा करने के, आपस में मारपीट करने तथा घटना की सूचना वरिष्ठ अधिकारियों को न देने के फलस्वरूप जनमानस में पुलिस की छवि खराब करने के आरोप में आरक्षी राजेश यादव, अमित यादव, अजय यादव, पंकज यादव, विनोद यादव, पवन यादव, अफजल खान, महेश शुक्ला को निलंबित किया गया और इसकी जांच अपर पुलिस अधीक्षक नगर को सौंपी गई है। खास रिपोर्ट अजमल शाह के साथ।
दिनांक 20/21 सितंबर 2020 की रात्रि में थाना रिसिया पर तैनात एक आरक्षी महेश शुक्ला के आवास पर आयोजित पार्टी में शराब पीकर सिपाहियों द्वारा हंगामा किया गया तथा इस हंगामे की घटना के बाद से आपस में मारपीट भी की गई। इस समूची घटना की सूचना उन लोगों द्वारा वरिष्ठ अधिकारियों को नहीं दी गई। इस आरोप में आरक्षी राजेश यादव, अमित यादव, अजय यादव, पंकज यादव, विनोद यादव, पवन यादव, अफजल खान एवं आरक्षी महेश शुक्ला को तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया है तथा इसकी जांच अपर पुलिस अधीक्षक नगर को सौंपी गई है।